जारखंड में तिव्र गर्मी की लहर तापमान में 3 डिग्री सेल्सियस तक वृत्धी यलो अलट जारी जारखंड में मौसम विभाग द्वारा जारी ताजा पुर्वानुमान के अनुसार राज्य में अगले पास दिनों तक तिव्ड गर्मी की लहर का प्रकोप जारी रहने की संभावना है राजधानी राज्य समेत पूरे राज्य में तापमान में तीन डिगरी सेल्सियस तक वृत्वी होने का अनुमान है पिछले 72 घंटों में राज्य के अधिकान्ष खिस्तों में मौसम शुष्क रहा सराय केला खर्शावा जिले में 44.8 डिगरी सेल्सियस के साथ उच्तम तापमान दर्ज किया गया जबकि गिरेडी जिले में नियूंतम तापमान 21.7 डिगरी सेल्सियस रहा राची में अधिक्तम तापमान 38 डिग्री सेल्सियस और नियूंतम तापमान 22.4 डिग्री सेल्सियस रहा आगामी पास दिनों में राज्य में तापमान में क्रमिक वृध्धी होने की संभावना है 28 अप्रेल को कुछ शेत्रों में आंसिक बादल चाये रह सकते हैं लेकिन मौसम मुखे रूप से शुष्क रहेगा दो मई तक राची में आसमान साफ रहने और मौसम सुष्क रहने का अनुमान है तेब्र गर्मी की लहर को देखते हुए मौसम बिभाग ने अगले पाच दिनों के लिए यलो अलर्ट जारी किया है लोगों को तेज धूप और गर्मी से बचाओ के लिए आवश्यक एहत्याद बरतने की सलाह दी गई है तेब्र गर्मी की लहर को देखते हुए मौसम बिभाग ने अगले पाच दिनों के लिए यलो अलर्ट जारी किया है लोगों को तेज धूप और गर्मी से बचाओ के लिए आवश्यक एहत्याद बरतने की सलाह दी गई है जनता के लिए सलाह तेज धूप में बाहर निकलने से बचे खास कर दोपहर के समय यदि बाहर जाना आवश्यक हो तो धीले ढाले और हलके रंके कप्रे पहने बार-बार पानी पीते रहे और निर्जली करन से बचे गर से बाहर निकलते समय चाता टोपी और संस्क्रीन का उप्योग करे यदि आप अस्वस्त महसूस करते हैं तो तुरन डॉक्टर से संपर्क करे